Hello students, आज हम आपको website में login करना और अगर आप new है, तो कैसे registration करें यह सब चीजें आपको बताने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए. सबसे पहले आप हमारी website vyasacademy.com Google पर सर्च करेंगे, उसके बाद हमारी website पर क्लिक करेंगे. फिर हमारी website कुछ इस प्रकार खुल जाएगी, उसके बाद आपको login पर क्लिक करना है. Login पर क्लिक करने के बाद, अगर आपने पहली बार इस website पर विजिट किया है, तो आपको register here पर क्लिक करना होगा. फिर उसके बाद इस प्रकार का page खुल जाएगा, अब आपको यहां कुछ step follow करने होंगे. सबसे पहले आपको यहां अपना नाम डालना होगा, फिर उसके बाद आप अपना Gmail ID डालेंगे, फिर आप अपना कोई भी password डालेंगे, फिर यहां आप अपना state का नाम डालेंगे, फिर phone number, यह सब details डालने के बाद में confirm password डालेंगे, अन्थ में आप submit पर क्लिक कर देंगे. फिर आपको यहां कुछ इस प्रकार की headline मिलेगी, your registration was successfully, please login to your account, अब आपका registration हो चुका है. इसके बाद आपको login करना होगा, यहां पर अपना number और password डाल कर submit पर क्लिक करना होगा. फिर आप website में login हो जाएगे, फिर आप थोड़ा page को scroll करोगे, तो निचे IAS की recorded और free और paid class वीडियो शो हो रही होगी. Free class आप बिना package के देख सकते हैं, तथा paid classes वीडियो आप academy से paid package लेकर आप paid classes वीडियो देख सकते हैं. अगर आप paid वीडियो पर क्लिक करते हैं, तो इस प्रकार का page शो होगा, आपको paid वीडियो को देखने के लिए इन package को purchase करना होगा. अगर आप free वीडियो देखना चाहते हैं, तो आपको यहाँ free वीडियो मिल जाएंगी, आपको किसी subject पर क्लिक करना है और free वीडियो देख सकते हैं. ठीक इसी प्रकार आप package purchase करके paid वीडियो को देख सकते हैं. और हमारी website पर daily current affairs, test series, blogs, notes, assignment और books available है. अब हम आपको बताते हैं कि आपको notes कैसे मिलेंगे, उसके लिए आपको यहाँ किसी एक medium पर क्लिक करना होगा. अगर English medium है, तो English medium पर क्लिक करे, otherwise हिंदी पर क्लिक करे. अब आपको यहाँ subject wise notes मिल जाएंगे, आपको यहाँ notes topic wise शो होंगे, फिर आपको यहाँ notes का icon शो हो रहा होगा. आप यहाँ क्लिक करेंगे, तो notes open हो जाएंगे, इसी प्रकार आप सारे subject के notes देख सकते हैं. अब जानते हैं कि आप current affairs और blog कैसे देख सकते हैं, उसके लिए आपको यहाँ website के top पर current affairs पर क्लिक करना होगा. फिर आपको यहाँ date wise current affairs और blogs मिल जाएंगे. अब जानते हैं कि आपको test series कहां मिलेंगे, उसके लिए website के top पर यहाँ test series पर क्लिक करें. फिर किसी एक test series पर क्लिक करें, फिर आपको यहाँ password एंटर करना होगा. यह password आपको institute द्वारा provide कर दिया जाएगा. फिर आप यहाँ password एंटर करेंगे. तो यह test series open हो जाएंगे. इसी प्रकार आप यह सभी test series देख सकते हैं. अब हम जानते हैं कि books आप कैसे देख सकते हैं, उसके लिए आपको यहाँ किसी एक subject पर आना होगा. जैसे कि हम geography पर click करते हैं, आपको यहाँ top पर book का icon show हो रहा होगा. आपको यहाँ click करना होगा. जैसे ही आप book के icon पर click करेंगे, तो आपको book show होगी. अब आपको books पर click करना होगा. बुक पर click करते ही यह book open हो जाएगी. इसी प्रकार आप किसी भी subject की books देख सकते हैं. अगर आपको किसी भी प्रकार की जानकारी चाहिए, तो आप यहाँ general inquiry पर click करके किसी भी तरह की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं. झाल